इन्टरनेट ने जहां अमारे लिए information बहुत easily accessible बना दी है कि हम browser में अपनी पसंद का search engine खोल कर कोई भी information बासानी हासिल कर सकते है लेकिन साथी साथ एक problem ये भी पैदा हो गया कि हम तक पहुंचने वाली information क्या सही है ये घलत और आजकल का बहुत बड़ा मसला भी ये है जिसको हम fake information ये fake news भी कहते है इस video के अंदर हम वो terminologies discuss करेंगे और वो technical techniques जहें वो सीखेंगे जिसके तुरू हम easily ये पता लगा सकेंगे कि हम तक पहुंचने वाली information सही है ये fake अगर आपके उपास किसी ने कोई message send किया है और इसमें कोई statistics दिये हुए है अगर इसमें किसी website का ये किसी event का जिकर किया हुआ है तो आप ये find कर सकेंगे कि ये news ठीक है ये गलत अगर किसी ने आपको कोई image send किया है तो आप ये ढूंड सकेंगे कि ये image वाखी ही सही है या modified है और अगर modified है तो original image कहां पे इसका मौझूद है अगर किसी ने आपको कोई video send किया किसी caption के साथ कि ये इस event related है तो आप ये find कर सकेंगे कि क्या ये वाखी ही उस event related है या कोई पुरानी किसी दूसरे event की ये दूसरी country की video है जो आपको गलत caption के साथ भेजी जा रही है इस तमाम exercise का advantage ही होगा कि हम सब मिलकर collectively fake news को बहुत जल्द रोख सकेंगे वैसे तो internet के उपर internationally भी बहुत सारे fact checked groups और websites available है Google खुद भी fact check perform करता है और social media especially Facebook अगर हम example देखें तो उनको वहां की government की तरफ से भी fake news के उपर काफी जादा जाए वो उनके उपर law making के उपर उनके जोड़ दिया गया है पाकिसान के अंदर हमार पाश इस तरह की organizations या fact check groups बहुत ही कम है कुछ media houses हैं जो fact check perform करते हैं कुछ political parties के sales हैं media sales हैं जो fact check perform करते हैं और कुछ independent groups भी है लेकिन उन सब के इसको बहुत दा limited है जो political parties हैं उनका mostly focus उन news items के उपर होता है जो या तो उनके against हैं या उनके हक में जा रही हैं और दूसरी parties के जाए वो against जा रही हैं जो news media groups हैं वो mostly ऐसी news को देखते हैं जो बहुत दा प्रोपगेट हो रही है जो बहुत दा फेमस कोई news item हो और जो individual small groups हैं वो भी इसी तरह की कुछ items को जब देख लेते हैं लेकिन क्योंके information flow बहुत जादा है daily नहीं इतना ही खिसम की news हमारे पस आ रही होती है तो किसी भी एक individual group के लिए ये organization के लिए possible नहीं हो सकता कि वो इस तमाम information को fact check कर सके तो अगर individually हम सब मिलकर ये techniques कुछ सीख लेंगे तो हम अपने पास आने वाले messages को बगएर किसी की मदद के ना सब ये को खुद verify कर सकेंगे बलके उसकी source को भी notify कर सकेंगे कि ये आपने जो में message send किया है वो खलत है और इस तरह के message आप जाए वो forward ना करें प्लस हमें ये भी अंदाजा हो जाएगा कि कौन सी ऐसी sources हैं जो constantly हमारे पास ऐसी घलत या fake information fake news है forward कर रही होती है information flow कि एकर हम बात करें तो data refine होकर information में convert हो जाता है और यही information जब मज़ीद refine होती है और skill ये experience की shape इख्तियार कर लेती है तो ये चीज knowledge क्या होती है fake news को समझने के लिए हम example ले लेते हैं उन discussions की जो हम अपनी family या दोस्त हब आपके साथ कर रहे होते हैं और आब अगर इस चीज़ को note करें तो most of the time हमारी discussions उन topics के बारे में होती है जिनके बारे में हमारी कोई अपनी expertise नहीं है बलके हम दूसरों के opinion को fact के दौर पर represent कर रहे होते हैं अब यहाँ पे इस information की दो category समझना बहुत जरूरी है एक category हम कहते है misinformation और दूसरी है डिस information अगर आप कोई खिस्ता सुना रहे है और आप से लेट से उस event के date आपको सही आद नहीं रहती और आप बलट date जाए वो quote कर देते हैं by mistake तो यह चीज़ misinformation है लेकिन अगर किसी ने पूरा का पूरा वाखिया ही जूटा गड़ावा हो अगर कोई आपको जानबूच कर गलत information पास होन कर रहा हो तो यह चीज disinformation कहलाती है fake news जिसके बारे में हम constant discuss कर रहे हैं यह तमाम fake news disinformation ली category में आती है यह किसी की mistake नहीं होती बलकि जानबूच कर इस तरह की news, images और videos है वो फैलाए जाते हैं ताके लोग confused हो और किसी individual, party, organization के बारे में उनकी पसंद की राखायम कर सकें इसी राइंग रूप discussion की examples को हम लेके आगे बढ़ें तो एक चीज़ जिसको हम कहते हैं fact और दूसरी है opinion fact वो information है जो हम easily verify कर सकें जिसके पीछे research हुई भी हो जो well documented हो और जिसको proof करना बहुत आसान हो लेकिन opinion एक ऐसी चीज़ है जो कोई भी दे सकता है और opinion अगर हम देखें तो most of the cases opinion बहुत ही जादा biased होते है क्योंकि opinion देने वाले के अपनी भी पसंद ना पसंद होती है जो उसके opinion के उपर बहुत जादा हावी होती है तो अगर आप उससे कोई भी मशवरा लेंगे especially let's say अगर हम politics की बात करें तो अगर आप किसी का opinion ले रहे हैं और उसको party A पसंद है तो उसकी कोशिश होगी कि उसके opinion के अंदर वो party A के बारे में से बच्छी बातें करें और सारे problems बाकि सारी parties के अंदर हो और जिस तरह हमने का कि यह क्योंकि fact नहीं है इसका कोई most of the time evidence नहीं होता तो जो biased opinion लोंके होते हैं वो opinion ही होते हैं लेकिन हम अकसर रहाद अपनी discussions में ऐसे opinions को ही discuss कर रहे होते हैं या उनको fact के तौर बेपरेजेंट कर रहे होते हैं इसलिए कि हमारे लिए वोही source होती है उस information की इसके करें में example देखें fact और opinion की तो Islamabad is the capital of Pakistan हमारा पाकिसान का दार الخलाफा Islamabad है ये एक fact है लेकिन क्या Islamabad पाकिसान का सबसे चे शहर भी है ये किसी को opinion हो सकता है और जिसको opinion होगा वो convinced होगा और आपको भी convince के नहीं कोशिश खटेगा कि हाँ ये ही fact है लेकिन बहुत सारे लोग होगे किसी को कराची पसंद होगा किसी को लहौर पसंद होगा किसी को पिशाव और किसी को कोईटा और पाकिसान से बहार रहने वाले को या पाकिसान से बहार भी अगर किसी ने बहार travel किया है तो उसको कोई दूसरी city पसंद हो सकती है इसी तरह अगर हमें और एक और example दें पाकिसान के अंदर ही कि सबसे ज्यादा बिखने वाली गाड़ी सुजुकी आल्टो है यह एक फैक्ट है और आप पाकिसान Automotive Organization की वेबसाइट पर जाएं वहाँ आपको इसके complete statistics है वो मिल जाएंगे लेकिन क्या सुजुकी आल्टो सबसे ची गाड़ी भी है यह कि उसके opinion हो सकता है obviously उसके इतना सारे buyers है वो आपको इसकी justification देंगे fuel economy बहुत अच्छी है price wise है वो reasonable है दूसरों के बनिस्बत maintenance बहुत अच्छी हो लेकिन यह सारे उनके opinion होगे बहुत सारे और दूसरे लोग है जिनकी different requirements है उनको हो सकता है यह opinions convincing ना लगे वो luxury में जादे interested हो उनके लिए fuel economy matter ना करती हो उनके लिए बहुत जादा options है वो जादा priority हो तो fact यह है कि सबसे जादा बिखने वाली गाड़ी सुजू की auto है लेकिन क्या सबसे चीगाड़ी भी ही है यह fact नहीं है, यह opinion है हम एक और थोड़ी complicated example ले ले लेते है fact versus opinion की fact यह है कि हम oxygen के बगार survive नहीं कर सकते है यह एक fact है और इसके लिए हमें किसी test की जरुरत नहीं है well documented भी है और हमेरे बच्चमन से यह बात मालूम है कि oxygen अमाली कितनी जरूरी है लेकिन किया oxygen सबसे important element भी है elements तो बहुत सारे oxygen भी है hydrogen है, carbon है nitrogen है, sulfur है यह सब भी बहुत important है आप scientist के group से पूछेंगे, तो वह आपको बताएंगे कि oxygen इसलिए important है सबसे ज़्यादा क्योंकि इसके बगएर हम ज़्यादा नहीं रह सकते लेकिन scientist का एक और group ऐसा भी है जो यह कहेगा कि नहीं सबस्द important carbon है इसलिए कि carbon के बगएर life exist ही नहीं कर सकती हमारे DNA में, RNA में, protein में हर चीज़ में carbon शामल है तो जब life exist ही नहीं कर सकती तो oxygen से सांस तो बाद में लेगी सबसे पहले तो उसने exist करना है again, यह scientist के opinion है fact यह है कि हम oxygen के बगएर सांस नहीं ले सकते अभी हमने facts और opinion को देखा लेकिन बाज और हाथ opinion बहुत ही true representation होते है facts के for example, आप किसी doctor के पास जाएं अलाज के लिए, तो आपको हर दफा book खोल कर नहीं दिखाया, बैलकि वो जो आपका बात बताएगा, वो क्योंकि medical science उसने पढ़ी है वो एक qualified doctor है, तो उसका opinion ही valid है, उसका opinion ही आपके लिए fact है इसी तरह अगर आप किसी technology expert के पास आएं तो उसको किसी book खोल कर आपको दिखाने की ज़रूरत नहीं है, बैलकि वो जो आपको guide करेगा, वो उसका opinion ही based on fact है वहाँ पे आपको biasness नजर नहीं आएगी इसी तरह हम बहुत सारे और दूसरे भी professionals की experience लों की बात करें उनके opinion as good as fact ही होते हैं क्योंकि based on facts होते हैं और वो biased अपना opinion नहीं दे रहे होते हैं बलकि original unfiltered information हमें provide कर रहे होते हैं लेकिन ये पता लगाना कि किसका opinion सही और किसका गलत ये बहुत मुश्किल काम है और ये ही एक बहुत important चीज़ है जो हमें confuse भी करती है और misguide भी करती है इसको पता लगाने का एक तरीखा तो ये है जिसको हम कहेंगे credibility credibility किसी की एक दिन में नहीं बनती अगर कोई एक individual है वो अपनी field का expert है तो उसकी credibility over the years है वो बनती है जिन लोगों ने इसके साथ काम किया होता है जो projects उसने की होते है अगर वो डॉक्टर है तो उसके जो मरीज है वो उसका review उसका feedback प्रोवाइड करेंगे किसका professionalism कैसा है इसने कैसे काम किया इसको काम जै वो इसकी नौयत क्या थी जब आपकी एक दिफ़र credibility बन जाए तो पिर आप जो भी बात बोलेंगे लोग उसको as a fact ही count करेंगे यह जाना बहुत जरूरी है कि हम जिसके opinion को या जिस professional के opinion को हम fact के तौर पे ले रहे हैं इसके अपनी credibility किया है इसका past record किया है इसने past जो हमें information दी है या past जो information sources को quote किया है वो कितनी सही है और कितनी खलत है यह बहुत बड़ी जय है वो differentiation है हमारे लिए कि हम पता लगा सकें कि opinion देने वाला या हमें information प्रवाइट करने वाला individual कितना credible है credibility जो मैं find कर रहे होते हैं तो एक है credibility of your source source जैसे कोई website हो गई कोई scientific journal हो गया कोई renowned history book हो गई और एक होती है credibility of person कि individual का की credibility क्या है source की credibility पता लगा ना फिर भी निजबतान आसान है Encyclopedia Britannica अगर आप खोलेंगे तो आपके expectation यह होगी इसमें लिखावा जो कुछ है वो ठीक है अगर आपको medical की course book खोलेंगे तो आपके expectation यह होगी कि उसमें सब कुछ लिखी हुए information 100% correct है अगर आपको technology की को study guide खोलते है तो obviously उसमें लिखावा सब कुछ ठीक ही होगा लेकिन individual का हमने अभी भी इस थोड़ी दे पहले इसको discuss किया कि individuals क्योंकि हम biased होते है हमारी अपनी जहे वो likes, risk, likes होती है तो हमारे opinion are not always based on facts वो हमारे जहे वो थोड़ी बहुत change होते रहते है और credibility सिर्फ मशूर होने से नहीं होती कि आप बहुत दा मशूर हैं इसलिए आप बहुत दा credible हैं अगर हम fake news की बात करें fake information की बात करें तो अगर आप Pakistan में देखें तो बहुत सारे जो so called credible sources है जो आपको minute by minute या second by second डीटेल दे रहे होते हैं जो आपको बता रहे होते हैं फलाना meeting इसके साथ हो गई है कली होने वाला है शाम में ही हो जाएगा परसों यह इसकी से मलाहात हुई है चाड़ लोग यहां बैठे वह यह का काम कर रहे थे वो आपको इतनी minute detail के साथ information देते हैं कि जिससे यह गुमान होता है कि या तो खुद meeting में मौझूद है या इनकी कोई बहुत ही credible source थी जो इस meeting में मौझूद थी और उसने इनको information दी है और क्योंके इतनी detailed information देर होते हैं और constant वो as an insider आपको बता रहे होते हैं कि अब यह event होने वाला है और अगर आप उस party को वैसे ही support करते हो तो आप उसकी information को उसकी opinion को fact मानने लगते हैं और वो information आपको credible लगने लगती है लेकिन यह जानना बड़ा असान है कि यह credible है यह नहीं है आप उनके पिछले तीन महीने के छे महीने के उनके articles, blogs, videos को थोड़ा सो ठाके देख लें जब कोई बड़ा event हुआ है और देखें कि वो उसको क्या बता रहे थे अगर वो यह बता रहे थे कि हमें पता है कि कल जो चीज़ होने वाली है उसके बारे में यह यह decision ले लिया गया है तो क्या वैसा हुआ यह नहीं हुआ अगर वो constant इस तरह की news दे रहे है कि breaking news अभी होने वाला है breaking news हम यह बता रहे हैं आपको लेकिन constant वो चीज़ गलत होती जा रही है और क्योंके हम लोग usually बहुत ही short term memory हमारी होती है हम भूल जाते हैं कि पिछले हफते कि उसने जो गलत नहीं उस दी थी वो ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ एक मेने पहले कि उसके जो नहीं उस थी वो भी गलत थी हम मुसलसल सेवे इस basis के उपर कि क्योंके वो हमारी party के बारे में अच्छी बाते हैं या जिस चीज़ को हम support करते हैं वो उस बारे में बहुत अच्छी वीडियोज बनाता है इसलिए हम उसको support करते हैं और उसको हम credible भी जानते हैं लेकिन होता ही ही है कि इस तरह के so-called credible लोग disinformation campaign चलाते हैं disinformation फ़लाते हैं groups के बारे में, parties के बारे में individuals के बारे में और organizations के बारे में ये इस तरह की disinformation करकर लोगों को malign करते हैं और अपनी disinformation से अपनी ideology को और अपने गलत intent को अपनी different अपनी party के जाए हो चीज़ों को support करते हैं तो जहां हम थोड़ी scene की credibility verify करेंगे और इनका record देखेंगे कि ये ठीक है गलत है तो हमें पता लग जाएगा especially अगर आप देखें पिछले जाए वो चंद सालों के अंदर तो हर तरह के जाए वो especially politics के अपर आपको ब्लॉग नज़राएंगे अब YouTube का पहला पेज खोलें तो उसके अपर हर नियूस के अपर जो cover पेज होगा उसके अपर यही जह वो तीन चार वड़ी यूज़े होंगे तहल काखेज इनकिशाफ राजफशा हो गया नियूस ब्रेक हो गयी सब पता लग गया यह जो चीज़ें यह चीज़ें clickbait तो होती है और आपको ऐसे इस तरह के वीडियो ब्लॉगर्स के साथ आटेज भी रखती है इस्पेशली इसलिए भी के वो आपकी पार्टी के बारे बहुत अच्छी बातें कर रहे होते हैं क्योंकि आप देखें न mostly जहें वो लोग जाकर दुनिया बर से इतनी पाक्सानी है वो जाकर इस तरह के अगर आपकी let's say आप पार्टी एको सपोर्ट करते हैं और एक ब्लॉगर बैटके आपकी पार्टी के बारे बहुत अच्छे अच्छे ब्लॉग्स बनाना शुरू कर दे और उसके हक में बड़ी insider information जाए वो अपलोड करना शुरू कर दे चाहे वो गलित ही क्यों ना हो तो वो automatically आपका favorite बन जाएगा और आप मुसलसल जाकर उसकी वीडियोज देखना शुरू कर देंगे ना सिब एक आप देखेंगे बलके आप दूसरों को भी forward करेंगे इसलिए कि आपकी पसंद की party के बारे में उसके बड़े अच्छे ख्यालात है और वो यही दिखा रहा है कि हर गुजरता वा दिन आपकी party के हक में बेतर होता जा रहा है और यह तमाम चीज़ उसकी disinformation campaign का हिस्सा है वो आप से वो इस information को forward भी करवा रहा है आप multiple groups एक है उसमें जारा है लोग verify नहीं कर सकते हैं लोग को जो अभी हम discuss करेंगे techniques लोग वो techniques नहीं पता होती या लोग उन techniques के ना होने के बावजूद भी लोग credibility के ओपर इतना research नहीं करते हैं क्योंकि देखें ना बहुत easy है पता लगाना कि पिछली अगर उसने जाए वो जो चार breaking news दी है या बताया है कि क्या होने वाले अगर वो गलत है तो पांचवी भी जाए वो गलत है लोग छेचा महीने से जाए वो गलत news दे रहे होते हैं और still आप इसकी information जाए वो credible समझ कर जाए वो forward करते रहे दें इस information को हम actually कहते हैं हेर से ये court की language में, legal language में भी ये चीज़ जाए वो हेर से कहलाती है हेर से ऐसी है जासी सुने सुनाई unconfirmed news तो unconfirmed news अगर आपको breaking news कहके दे रहा है या insider information कहके दे रहा है क्योंको देखें न अगर एक meeting एक बंद कमरे में हुई है तो obviously कोई आपको ये तो नहीं बता सकता कि अंदर बैठावा जाए वो exactly जाए वो ये उसकी pictures निकलाई है या फलाना निकलाई है rare cases में हो सकता है बलकुल लेकिन रोज अगर आपको को इस तरह की जब रूदाद बता रहा है तो आपस रूम में तो नहीं जांक सकते लेकिन आप उसकी credibility ज़रूर चेक कर सकते है कि क्या इसकी दीवी news ठीक है या गलत है अगर वो मसलसल सही information दे रहा है ठीक है भी वो बहुत credible आदमी है लेकिन अगर मसलसल उसकी news घलत है या hit and message चल रही है तो इसका मतलब है कि वो आपकी credible source नहीं है हमारा काम यह होना चाहिए कि हम irrespective कि किस party को support कर रहे हूं हमारी support रहे हैं चाहिए facts के लिए आप party A को support करें B को करें आपकी मर्जी आपका right है आप इसको support करें लेकिन यह आपका right नहीं है कि आप घलत information लोग पास on करें या किसी disinformation campaign का हिसा बने segment 5 अब हम देख लेते हैं उन techniques को जिसके थूर्ण हम यह पता लगा सकेंगे कि हम तक पहुंचने वाला message क्या fake news तो नहीं fake information तो नहीं जो message या जो image हमें forward हुआ है वो modified तो नहीं और जो video जिस caption के साथ लाकर हमें दी गई है वो ऐसा तो नहीं कि कोई परानी video है किसी दूसरे event या country related और वो हमें किसी गलत caption के साथ किसी ने forward की है इन techniques के साथ जब हम वो थारी terminology जो हमने से पहले भी discuss की इनको combine करेंगे तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जागा पता लगाना कि information जो हब तक पहुंची है वो सही है या गलत हम सिर्फ उन sources को touch करेंगे जिनको हम credible समझेंगे हम सिर्फ उन sources सो information एक्स्रेक करेंगे जो fact based हूँ opinion based नहीं यह सारी research करने के लिए कोई special equipment नहीं चाहिए आप अपने mobile phone या laptop के थूँ computer के थूँ easily यह काम कर सकते है जो सिर्फ आपको चीज साहिए वो एक web browser और internet connection है अभी हम जैवो इन दोनों area's को explore करते है कि किस तरह हम computer के उपर या mobile phone पर रहते हुए receive होने वाली किसी भी information को ना से पी के verify कर सकेंगे बलके उसका original source भी ढूड लेंगे अब हम वो technical exercise run करके देखेंगे जिससे हमें पता लग जाएगा कि हमें receive होने वाले message image या video original है या modified तो नहीं इसका थोड़ा सा मैं आपको background दे दूँ कि internet पे जब भी को information post होती है जैसे कि news website पर news youtube के उपर कोई video या social media जैसे facebook या twitter के उपर कोई post करता है तो जितने भी search engines है वो तमाम इस information को अपने पास archive कर लेता है या उनकी indexing कर लेता है जिससे मुराद यह है कि वो इन तमाम information के links उनके titles और इनका जो content है उसकी retail वो अपने पास save कर लेते हैं ताकि next time जब भी कोई उस information को search करें तो वो search engine उसको instantly वो information display कर दें इसका एक और advantage यह भी होता है कि original content जब post होता है तो search engines उनकी date और time को भी safe कर रहे होते हैं तो सबसे पहले जो post होगी जो original post चैल आईगी उसकी date और time सबसे पराना होगा और बाद में उसकी modification या repostings उसके बाद की date और time के उपर आएंगी इसको पता लगाने के लिए हमने शुरू के अंदर भी discuss किया कि हम तीन तेने ख़चा पता लगा सकते हैं हम laptop में अपने browser की तुरू search कर सकते हैं या अपने android या apple की devices को यूज करते वे ये काम कर सकते हैं अगर हम browser के अंदर देखें और google search engine की बात करें तो google के ओपर receive अने बाले आप अपने message को direct copy paste कर सकते हैं तो वो आपको वैसे भी information straight away दिखा देगा बेतर ये है कि अगर किसी ने let's say कोईसी financial statistics की बात किये अगर पाकिसान के let's say खर्जों की बात किये या किसी pricing की बात किये dollar rates की बात किये तो बजाए इसके कि आप random website से इस इस इनों को verify करने कोशिश करें आप direct state bank की website पर चले जाएं जो सबसे जादा authentic website है पाकिस्तान के financial matters के लिए वहाँ पे अगर ऐसी चीज़ मौजूद नहीं है इसका मतलब है कि आपको receive होने माला message factual नहीं है दूसरा तरीख एक और ये भी है कि जिसना मैंने आपको बताया था कि Google खुद भी fact check पर फॉर्म करता है और इनकी एक website भी है जिसके उपर हम इस तरह के news articles को या information को search कर सकते हैं यहां अगर मैं query में simply पाकिसान लिखूँ तो पाकिसान से related जो information है वो fact check होकर यहां पर already post हुई भी है और आप देख सकते हैं कि different information के ओपर misleading, true या false है वो लिखा हुआ है तो एक तो ये बड़ा simple सा तरीखा है कि आप google fact check के ओपर जाएं और अपनी receive वने वाली information को search कर लें लेकिन इसके ओपर आपको कोई image का ये video search करने का option अज़र नहीं आ रहा है आप इस पर text तो search कर सकते हैं लेकिन image ये video search नहीं कर सकते हैं एक बड़ी दिल्चस्प feature जो तमाम search engines में तमाम popular search engines में मौझूद है वो ये है कि जिस तरह आप text search करते हैं इसी तरह आप images को भी search कर सकते हैं और जितने भी popular search engines हैं वो image search भी provide करते हैं और कुछ dedicated search engines भी हैं जो बने ही images को reverse search करने के लिए हैं reverse search से मुराद ये है कि जब आप उसके उपर कोई image upload करते हैं तो वो पूरे internet के search engines के अंदर ये देखता है कि ये image और कितनी दफ़ा किन-किन जगाओं के उपर पहले post हो चुगा है और वो उसके image size और date के साथ आपको वो तमाम links display कर देता है इसके अंदर अगर हम देखें तो Google की अपनी image search है जिसमें आप direct image drag and drop करके search कर सकते हैं एक और popular search engine जो index है index भी image search प्रवाइड करता है और Microsoft का जो search engine है Bing वो भी image search प्रवाइड करता है तो इन तीनो image searches के थुरू आप किसी भी receive उने वाले message को search कर सकते हैं और एक dedicated website है जिसका नाम है tini.com अगर आप इस website पर चले जाएं तो ये website पर भी आप image को upload करेंगे और ये different search engines के तुरू आपको listing दे देगी कि ये image कहां कहां पोस्ट हो है examples अगर हम देखें पाकिसान related तो examples तो बहुत सारी हैं और unfortunately जब मैं इस video को बनाते हुए example के तौर पे आप लोगों को दिखाने के लिए धून रहा था तो मुझे especially एक ही पार्टी की ज़्यादा examples मिली even though के मेरी कोई किसी भी aansi party के साथ affiliation नहीं है लेकिन वो example क्योंकि easily available थी तो मैं आपको इस वक्ष़ वही डिपले कर रहा हूँ यहां हम 10i के अंदर gallery में जाते हैं और gallery में जाने के बाद यह image है अगर हम शुरू में देखें तो यह image twitter के ओपर और facebook के ओपर multiple times यह है वो share हुआ है जसमें यह लिखा हुआ है Russian President Putin listening to the news of Imran Khan's victory the whole world is a fan of Putin but he is a fan of Imran Khan और यहां पर दिखाये गिया है कि President Putin जो है वो एक TV स्क्रीन के ओपर Imran Khan की victory speech है वो देख रहा है यह internet के ओपर multiple times post भी हुआ है और share भी हुआ है और इसके अगर हम fact check के लिए browser में जाएं और इस image को हमने upload करके यहां पर search में डाल दिया 10 IE के ओपर तो आप देखें इसने 31 results दिखाएं और अगर आप browse करें तो आपको यह देखेंगे कि इन images के अंदर इस screen पर कुछ और बना हुआ है हम यहां पर हमने शुरु में बात कीती हम credibility की authenticity की बात करेंगे तो हम ऐसे links को देखते हैं जो हमें reasonable और credible लगें Washington Post के ओपर भी यह images हैं New York Time के ओपर भी यही same image है हम इसे किसी भी एक पर click कर देते हैं यह आप देख सकते हैं यह Washington Post की website है यह Washington Post का link है जो हमारी लिक्रेडबल है और यहां पर यह description में बता रहा है कि Putin speaks to Italian CEOs via video conferencing original image अगर आप देखें तो यहां पर यह image बहुत ही different है जिसमें Putin को यह दिखाया गिया है कि अमरान खान की victory speech सुन रहा है लेकिन जब हम इसको reverse search करते हैं तो पता लगता है कि actually यह Italian CEOs के साथ video conferencing कर रहा है obviously यह सिर्फ PTI यह अमरान खान की नहीं यह और दूसरी parties की भी इसी तरह की fake news होती है यह सिर्फ example के लिए एक बड़त easily available थी यह मैंने आपको जो है वो दिखा दिये अच्छा इसके अंदर अगर हम apps की बात करें यह तो हम browser की थूर इसको search कर सकते हैं इसको हम अगर चाहें कि किसी application को search करें तो apple की devices के उपर भी reverse image search के नाम से एक app available है इसको आप download करें यह चारों जगा पर search करती है यह Google में भी search करती है यह Yandex में भी search करती है यह Bing में भी search करती है और TinEye में भी तो आप जैसे ही कोई image आपको इस तरह का receive हो आप simply वो image इस app के अंदर जब वो search करें तो आपको जिस तरह अभी हमने results देखे यह results आपके पास है वो इस तरह display हो जाएंगे सारे search engine में Android के अगर हम भाग करें तो Android के अंदर भी इसी तरह की application है और मेरी favorite तो उसके ओपर यहूंगा मैं Android यूजर हूँ मेरी favorite उसके अंदर search by image या reverse image search के नाम से दो utilities है इसको हम अभी search करके install कर लेते हैं अज़र यही technique जो है यह हम use करते हैं videos के लिए कि even though इसमें कोई ऐसा option नहीं है कि हमें यह नज़र आए कि videos किस तरह से upload करें लेकिन उसका basic तरीख यह है कि आप video जो भी आपको receive हो उस video का आप screenshot ले ले दो तीन screenshot different time intervals उसके अंदर ले ले और फिर one by one उन screenshot को images को उनके search कर ले तो अगर वो video कहीं भी post हुई होगी तो वो आपको यह आपे नज़र आ जाएगी इसमें example मैं आपको देता हूँ कि पिछले दिनों एक video बहुत जादा circulate हो रही थी जिसमें दिखाये गिया था कि जैसे गुलिस्ताने जोहर के अंदर रेड एपल और बलोच आइस क्रीम पर खाना खाने वाली family पर अंदा धुन फाइरिंग family के सरवरा जाँ भाग यह अगर आप देखें तो यह video बहुत जादा viral हुई और लोग यही समझते रहें कि शायद यह कोई local incident की detail है लेकिन इसको जब reverse search करें तो पता लगता है कि reality बिल्कुली कुछ और है यह एक मैंने वीडियो तो मैं यहाँ पर नहीं चला सकता ना चलाना चाहूंगा लेकिन इसका मैंने एक screen shot लिया हुआ है यह मैं इस utility में जो android की यह है उससे मैं आपको search करके दिखा देता हूँ यह google में यांडेक्स पे और बेंग पे इन तीनों के अपर जाय हो यह search perform करती है आगर अब देखें तो यह video multiple time internet के उपर पहले भी post हुई है और आप यह देखें कि यहाँ पर यह इसके resolution भी दिखा रहा होता है कि यह कब का post हुई और क्या resolution थी अमूमन जो सबसे highest resolution होती है वो ही original content की category के अदर आता है अब यह index में भी देख लेते हैं यह index में भी आप देखें कि यह दिखाईवी है news यह क्योंकि ज़रा थोड़ी गोर वीडियो है इसमें खतल की बारता दिखाईगी है तो मैं इसको example के तोर पर तो मैंने प्रिजेंट की है मैं इसको बहुत ज़रा सर्च नहीं करूँगा लेकिन मैं आपको इतना बता दूँ कि यह वीडियो अगर आप individually बात में अगर सर्च करना चाहें तो यह Ecuador के अंदर यह एक incident हुआ था जिसमें दो लोगों ने एक family पर इस तरह से फारिंग की थी और किसी न यह वीडियो कराची के नाम से मनसूब करके local इसको वो वारिल किया तो यह बड़ी basic सी वो कुछ techniques हैं जिनके थूँ हम messages को, images को यह वीडियो उसको बासानी देख सकते हैं इसमें जो most critical element है वो यह है कि जब ही आपको results display होते हैं तो आपको यह पता लगाना कि इसमें से कौन सा credible link है क्योंकि जब आप उमोमन सर्च करेंगे और कोई चीज अलड़ी viral वीवी होगी especially social media के उपर तो social media के ही आपको बहुत सारे links नज़र आने लगेंगे जिससे हो सकता है आपको initially यह लगे कि शायद यही image real है लेकिन आप थोड़ा सा ज़र्ब इसको और डिक करेंगे थोड़ी सी जब रेगुलर जब इस तरह की image सर्च क्या करेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि किस तरह से differentiate करना है कौन सी चीज जब रियल जब जब ज़ादा है कौन सी ज़ादा credible websites के उपर available है और उससे आप जब इमेजिटली यह पता लगा लेंगे कि सही image कौन सा है और fake image कौन सा है और फिर best तो टेक्निक यह ही है कि आप उस evidence उसके बाद जिसने यह image आपको forward किया यह post किया है उसको forward कर दें ताकि उसकी भी तस्रीव हो सके और यह disinformation campaign जो है वो रोक सके उमीद है यह walkthrough आप लोगों को पसंद आया होगा और इस technique के थूँ अब आप भी कोशिश करेंगे कि इस disinformation को रोक सकें fake news अगर आपके पास कोई forward करता है तो आप ना सिर्फ इसको रोक सकें बलकि उसको notify भी करें कि यह information fake है अगर इस तरह के accounts हैं जो twitter के ओपर या different social media के ओपर घलत news जाए वो पहला रहे हैं तो आप फौर उनको tag कर सकते हैं आप correct news जा correct sources हैं वो post कर सकते हैं और जिस तरह हमने शुरू में इस चीज़ को discuss किया क्यूंके किसी भी एक single organization के लिए possible नहीं है कि वो सारी fake news को fact check कर सके तो हम collectively जब यह काम खुद करने लगेंगे tagging स्टार्ट कर देंगे correct news post करने लगेंगे और original source से correct image उनको post करके दिखाएंगे कि यह चीज़ घलत है तो automatically वो discourage होंगे और fake news यह disinformation जाए वो आहिस्ता हिस्ता खतम होने लगेगी हमने अभी fact versus opinion की बात की और sources की authenticity की उनकी credibility की बात की मैं आपको एक छोटा सा जाएवो एक test देता हूँ और आप जाएवो कमेंट्स में इसका जवाब लिखें कि Islamabad कराची से shift होकर capital city किस year में बना Islamabad पहले कराची यह यह capital city था तो किस year में Islamabad capital city बना आप अपने जाएवो यही technique साप यूज कीजे और आप पता लगाईए कि यह क्या है आप नीचे कमेंट में वो year लिखिए और यह बताएगी कि किस source को आपने ज्याद़ credible समझा और उसकी बात आपको ज्याद़ भेतर लगी इस वीडियो और इसमें discuss techniques related अगर आपके कोई सवाल हैं तो आप बिलकुल कमेंट में वो सवाल कर सकते हैं मेरी कोशिश यह होगी कि मैं इसी तरह की technology related information वीडियो की सूरत में आप तक पहुचाता रहा हूँ next topics में इंशाला cyber security dark web personal safety using technology और इस तरह के बहुत सारे different topics हैं जो जिनके पर videos हैं वो release होंगी so please आप जए वो चैनल सब्स्क्राइब कीजए ताके आपको यह videos हैं वो time level सके